Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, Veterinary के second राउंड का रिजल्ट पब्लिश हो चुका है। इसमें जो first round की cutoff थी, किसी Category की first round की cutoff से इसमें ज़्यादा गई है और किसी Category में first round की cutoff से कम रही है। आपने अगर मेरा first round का cutoff का वीडियो देखा होगा तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि second राउंड की cutoff ज़्यादा जा सकती है या फिर इसके इक्वल रह सकती है, तो वही हुआ है। मैं आपको यहाँ पर इस वीडियो में Category वाइज cutoff बताऊंगा, साथ में ये भी बताऊंगा कि first round में इस Category की क्या cutoff रही थी और second राउंड में इसकी क्या cutoff रही है। तो मैं आपको यहाँ पर Category वाइज cutoff बता देता हूं। तो सबसे पहले हम देखें यूआर Category की। तो यूआर Category की government कोटा के लिए जो cutoff रही है 66,919 रैंक, जिसके 521 मार्क्स थे, आइजोल मिला है उस कैंडिडेट को। first round की देखें तो 526 मार्क्स पर आइजोल मिला था government की कंडीशन में यूआर Category के लिए। तो इसमें 5 मार्क्स डाउन रही है यूआर Category की cutoff. Private sector की बात करें तो यूआर Category के 93,245 रैंक पर, जिसके 490 मार्क्स थे, अरावली medical college सीकर मिला है। अगर हम इसमें हम, अ, private sector की कॉलेज first round की बात करें तो 501 मार्क्स पर अरावली सीकर मिला था। तो इसमें भी cutoff डाउन रही है यूआर की government और private दोनों सेक्टर की कॉलेजेस में। यूआर ओपन की हम बात करें, सॉरी इसमें यूआर पीडब्ल्यूडी, मैंने गलती से यहाँ ओपन लिख दिया है। यूआर पीडब्ल्यूडी की बात करें तो private sector में eight lakh thirty five thousand six hundred seventy nine rank, जिसके वन ट्वेंटी फोर मार्क्स थे, उस पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को अरावली Veterinary कॉलेज सीकर मिला है। इसके बाद में हम ओबीसी Category की बात करते हैं तो government कोटा में 68,902 रैंक पर, जिसके 519 मार्क्स हैं, इसको आइजोल मिला है मिजोरम का। अगर हम ये first round का देखें government कोटा के लिए ओबीसी Category में 506 मार्क्स पर कोटला मिला था। तो ये इसमें काफी ज्यादा डिफरेंस रहा है, यानी कि first round में जो cutoff थी 506 मार्क्स थी और second राउंड में 519 cutoff रही है government कोटा के लिए ओबीसी Category में। Private की हम बात करते हैं तो ओबीसी Category में private कैंडिडेट इसमें जो मिला है college one lakh eleven thousand ninety six rank पर, जिसके फोर सेवेंटी टू मार्क्स हैं, अरावली Veterinary कॉलेज सीकर मिला है। ये फोर एटी थ्री मार्क्स पर मिला था first round में। ईडब्ल्यूएस Category की बात करें तो government कोटा के लिए seventy six thousand five hundred thirty seven rank पर, जिसके 509 मार्क्स हैं, तंजावुर मिला है। और ये ईडब्ल्यूएस Category में first round में 513 रैंक पर कॉलेज मिला था। Private sector के ईडब्ल्यूएस की बात करें तो second राउंड में 93,692 जिसके 490 मार्क्स अरावली सीकर मिला है। ये first round में 490 मार्क्स पर ही मिला था, उसका रैंक 93,839 था। अरावली सीकर ही उस कंडीशन में मिला था first round में। एससी Category की बात करें तो government कोटा, government सेक्टर के लिए one lakh sixty one thousand seventy rank जिसके फोर ट्वेंटी फाइव मार्क्स हैं, उसको पोकडे कॉलेज मिला है। एससी Category में जो first round में मिला था फोर ट्वेंटी फाइव को श्रीनगर मिला था, यानी फोर ट्वेंटी फाइव मार्क्स वाले कैंडिडेट को श्रीनगर मिला था। रैंक में यही फर्क है कि उस समय one lakh sixty one thousand fifteen ranks पर मिला था, अब की बार one lakh sixty one thousand seventy rank पर मिला है। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है, सेम ही है, रैंक रैंक का डिफरेंस है। Private sector की बात करें एससी Category में एक लाख अस्सी हजार तीन सौ अट्ठावन जिसके फोर जीरो नाइन मार्क्स हैं, अरावली मिला है, जबकि first round में फोर हंड्रेड सेवनटीन मार्क्स वाले कैंडिडेट को अरावली मिला था। एसटी Category की बात करें government सेक्टर के लिए तो one lakh six eighty thousand six hundred thirty seven rank जिसके फोर जीरो नाइन मार्क्स हैं, वो नादिया मिला है वेस्ट बंगाल का। first round की बात करें तो 416 पर मिला था, आ, ये आइजोल मिला था। Private sector की बात करें एसटी में second राउंड की तो one lakh eighty three thousand five hundred forty four rank जिसके फोर जीरो सेवन मार्क्स है, उसको I A Aravalli medical college, sorry Aravalli veterinary college Sikar मिला है। first round में private sector की 415 मार्क्स पर Khalsa medical sorry Khalsa veterinary college Punjab का मिला था। तो ये कट ऑफ है।
second round की। first round की कट ऑफ भी मैंने आपको साथ साथ बता दी है। ओबीसी Category में first round की cutoff हाई रही है, बाकी Category में तो कम रही है, लेकिन ओबीसी Category में first round से cutoff ज़्यादा रही है। इसमें mop up राउंड के लिए, थर्ड राउंड के लिए क्या cutoff रहेगी, इसका मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।